दोस्तों, मध्य प्रदेश, शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व वाला राज्य, जहाँ सरकार उन्हीं की चलती है। आसान भाषा में कहूँ तो बीजेपी शासित राज्य मध्य प्रदेश बड़ा ही खूबसूरत राज्य है दोस्तों। किसी राज्य को खूबसूरत कौन बनाता है? वहाँ की जनता बनाती है, ज़ाहिर सी बात है। अब तक देखा भी गया है कि अगर जनता अपने पर आ जाए, क्योंकि जनता को जनार्दन कहा जाता है, जनता जनार्दन है, सब कुछ जानती है, ये पब्लिक है, सब कुछ जानती है, ये आपने सुना होगा दोस्तों। तो अगर जनता अपने पर आ जाए ना, तो राज्य का नाम खराब करने वालों को उनकी भाषा में जवाब देना, माकूल जवाब देना अच्छी तरीके से जानती है। बिल्कुल यही तस्वीरें मध्य प्रदेश में दोबारा देखने को मिली है। सोचिए जरा कि बीजेपी जो दिल्ली की सरकार से, दिल्ली की वर्तमान केजरीवाल सरकार से आबकारी नीति पर सवाल पूछते नहीं थकती, उसके अपने शासन वाले मध्य प्रदेश में लोग शराब के ठेकों का विरोध करने के लिए सड़कों पर उतर आए हैं, क्योंकि शराबियों की लाइन लगी है। और ये तस्वीरें साफ तौर पर मध्य प्रदेश में देखने को मिली है कि शराबी इधर उधर लोटे पड़े हैं और ये भी देखने को मिला है कि लोगों को अपनी सुरक्षा का खतरा सता रहा है। बीजेपी ने बार-बार आबकारी नीति को लेकर मनीष सिसोदिया पर तरह-तरह के आरोप लगाए, अरविंद केजरीवाल पर तरह-तरह के आरोप लगाए। मनीष सिसोदिया की अगर आप बात करेंगे दोस्तों, तो आबकारी नीति में घोटाले के आरोप में इस वक्त वो जेल में है। हालाँकि धीरे-धीरे ये जो पूरा मामला है इस पर सुनवाई भी चल रही है और आगे क्या होगा वो भी पता चल ही जाएगा। लेकिन अगर फिलहाल बात करेंगे दोस्तों, तो आरोप लगाने वाली बीजेपी के शासन वाले मध्य प्रदेश में जनता ही शराब की दुकानों का विरोध करना शुरू कर चुकी है। और शिवराज जी उस पर क्या कहना चाहेंगे, इस वक्त इस सवाल का जवाब तलाशा जा रहा है। अब शिवराज जी कुछ कहें या ना कहें, जनता ने सड़क पर उतरकर जो कहा है वो आपको हैरान कर देगा और आपको वही इस खबर में हम बताने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. अभी आप लोगों ने जगह-जगह हिंदू संगठनों को अपनी मांग मनवाने के लिए सुंदरकांड या हनुमान चालीसा का पाठ करते हुए देखा होगा दोस्तों, निश्चित तौर पर देखा होगा। कुछ समय से ये जो तस्वीरें हैं ये ज्यादा देखने को मिल रही हैं। मध्य प्रदेश से भी ऐसी तस्वीरें कई सामने आ चुकी हैं जहाँ हिंदू संगठनों ने कभी पार्क के बाहर बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ किया होगा, कभी दूसरी जगह बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ किया होगा। वो किस बात के लिए विरोध करते हैं दोस्तों, किस बात के विरोध में हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ पढ़ना शुरू कर देते हैं, ये तो आपने देखा ही है और आप भली भांति जानते ही हैं। लेकिन इस बार शराब की दुकानों को लेकर आम लोगों ने, आम नागरिकों ने इनका ताल्लुक किसी संगठन से नहीं बताया जा रहा है, बताया जा रहा है कि आम लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया है, साथ ही सुंदरकांड का पाठ भी किया है विरोध में। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर आपको हम दैनिक भास्कर की खबर दिखा रहे हैं, जिसके मुताबिक भोपाल में हॉस्पिटल और स्कूल के पास शराब की दुकान खोलने के विरोध में लोग सड़क पर उतर आए। उन्होंने दुकान के सामने बैठकर सुंदरकांड का पाठ किया। उन्होंने लोगों को दूध के पैकेट बांटे। उनकी ये मांग थी कि हॉस्पिटल और स्कूल से दूर ये जो शराब की दुकानें हैं ये खोली जानी चाहिए। दोस्तों, आपको ये आपकी जानकारी में ये बात होगी, अगर नहीं तो आ, आ, ये आपकी जानकारी के, के लिए मैं बताना चाहूंगी कि जो शराब की दुकानें होती है, जो लिक्विड शॉप्स होती हैं, उसको खोलने का एक नियम है कि वो हॉस्पिटल और स्कूल से दूर होनी चाहिए और उसका जो दायरा है वो 50 से 100 मीटर तक होता है। तो यहाँ पर साफ सीधे तौर पर कहा यह जा रहा है, आरोप लगाया जा रहा है कि ये जो दूरी है ये दूरी उतनी नहीं है जितनी की होनी चाहिए। अब समाज सेवी सुनील श्रीवास्तव के नेतृत्व में बड़ी संख्या में लोग जो है ये विरोध करने के लिए उतरे। महिलाओं ने दुकान बंद करने की मांग की, उन्होंने पुलिस अफसर को ज्ञापन दिया। जाहिर सी बात है, देखिए इतने लोग विरोध कर रहे हैं तो उनके पास वजह भी वाजिब होगी ही। आबकारी कंट्रोलर सजेंद्र कुमार का कहना है कि यहाँ दुकान जो है वो निर्धारित दूरी पर ही खोली गई है, लेकिन फिर भी अगर विरोध किया जा रहा है तो मामले की जांच करवाएंगे। शाहपुरा में दुकान जो है जिसका विरोध किया गया है उसको बंद कराया गया है। अब सवाल ये है कि आखिर मध्य प्रदेश में शराब के खिलाफ विरोध कैसे हो सकता है? पहला कारण तो ये होना चाहिए कि भाई बीजेपी शासित राज्य है तो किसी तरीके का कोई विरोध तो होना नहीं चाहिए। दूसरा कारण ये कि अभी-अभी तो मध्य प्रदेश में नई शराब नीति लागू हुई है। एक अप्रैल को दोस्तों मध्य प्रदेश में नई शराब नीति को लागू किया गया है। सरकार ने कहा कि ढाई हजार से ज्यादा शराब के बाड़ों को बंद कर दिया गया है। लेकिन फिर सवाल ये उठ रहा है, उठ रहा है कि जब सरकार इतनी सख्त है शराब को लेकर, शराब की दुकानों को लेकर, शराब बेचने को लेकर, तो दैनिक भास्कर ने असलियत कुछ और क्यों बताई है? दैनिक भास्कर की खबर कहती है दोस्तों कि टेंट में शराब की दुकानें लगाई जा रही है। ध्यान से सुनिएगा आगे क्या-क्या बता रही हूं। लिखा है इस खबर में कि बाड़ों ने होटल की शक्ल ले ली है। राजधानी भोपाल के नयापुरा से लेकर शाहपुरा और करोंद समेत कई ऐसे इलाके हैं, कई ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर शराब दुकानों के पास ही देखने को मिल रही है। कई जगह तो शराबी खुले में शराब पीकर लौट जा रहे हैं। इससे लोगों का जो मेन रोड से गुजरना है वो मुहाल हो गया है, मुश्किल हो गया है। कोलार रोड के नयापुरा में तीन दिन से टेंट में शराब की दुकान लग रही है। ये मेन रोड से 50 फीट दूर भी नहीं है।
इस दुकान के पास ही खाने पीने की दुकानें हैं जो बाड़े में तब्दील हो गई है। बाड़े, बाड़ा किसको कहा जाता है दोस्तों? एक तरीके से चार दीवारी आप समझ लीजिए, और चार दीवारी बना दी गई है जगह जगह, और वहां पर बैठकर ही जितने भी शराब, शराबी हैं वो शराब पी रहे हैं, जिसकी वजह से आम लोगों को दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। इनमें ही शराबी बैठकर शराब पी रहे हैं, जैसा दैनिक भास्कर की खबर कहती है। पहले जहां ये दुकान थी वहीं पर बाड़ा भी था, जो कि बंद कर दिया गया है। यही कारण है कि अब ये जो लोग हैं ये दुकान के पास ही खुले और होटल रेस्टोरेंट में बैठकर शराब पी रहे हैं। लोगों का यह भी कहना है कि शराब दुकान खुलने से आसपास के जो लोग रह रहे हैं उनके लिए बड़ी मुसीबत आन खड़ी हुई है। लगातार दो दिन से विरोध किए जाने के बाद यहां पर बाउंसर जो है वो तैनात किए गए। करोंद का यह मामला बताया जा रहा है। अब सोचिए कि दिल्ली की सरकार पर बीजेपी ने जाने क्या-क्या कहकर आरोप लगाए। मनीष सिसोदिया तो गिरफ्तार हो चुके हैं, भाजपा ने अरविंद केजरीवाल से भी समय-समय पर इस्तीफे की मांग की है। लेकिन एक कहावत है दोस्तों, हमें नहीं पता वो यहां पर सटीक बैठती है या नहीं बैठती है, पर याद आ रही है तो बोल देते हैं। कहते हैं ना कि जिनके खुद के घर शीशे के होते हैं वो दूसरों के घरों पर पत्थर नहीं फेंका करते। अब यहाँ किसका घर शीशे का है और कौन किसके घरों पर पत्थर फेंक रहा है, ये आप बेहतर समझ पाए होंगे दोस्तों। और अगर समझ पा रहे हैं तो आप कमेंट के जरिए हमें ये बता सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा है ये वीडियो के जरिए, वीडियो में कमेंट के जरिए बताइएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी किसी ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।